टेलीकॉम कंपनी के ऐड वाला डॉगी तो आपको याद ही होगा, कैसे वो आपके पीछे पीछे चलता जाता है, मतलब जो आपका लोकेशन वहाँ आपका डॉगी। बड़ा प्यारा लगता है जब कोई ऐसे आपके पीछे चला आए, लेकिन ज़रा सोचिए अगर कोई अनजान आपका पीछा करते हुए आपके पास पहुंच जाए तो क्या होगा, और वह अनजान होने के साथ-साथ दिखाई भी ना दे तो। अब आप सोचेंगे कि ऐसा कौन कर सकता है, मतलब पीछा भी करे और दिखाई भी ना दे, ये कैसे हो सकता है? तो ये हो सकता है और करने वाला भी आपका सबसे ख़ास यानी कि आपका स्मार्टफोन है। कितने ही ऐप बिना किसी कारण के 24 घंटे 365 दिन आपकी लोकेशन ट्रैक करता है। क्या ज़रूरत है लोकेशन ट्रैक करने की और कैसे बंद करना है? आज इन सभी सवालों के जवाब देंगे हम आपको। जब अपना कोई परेशानी में फंसा हो और उसकी लोकेशन की जानकारी मिल जाए तो हमारी जान में जान आ जाती है, लेकिन अगर इससे स्मार्टफोन को जोड़कर देखें तो बात पूरी तरह सच नहीं है। इसे ऐसे समझिए कि डिवाइस की लोकेशन तो है बड़े काम की, क्योंकि अगर फ़ोन चोरी हो जाए तो लोकेशन ट्रैक करके हम इसका आसानी से पता लगा लेते हैं। लेकिन वहीं स्मार्टफोन में इंस्टॉल इतने सारे ऐप्स, क्या आपकी लोकेशन की वाकई में इन्हें ज़रूरत है? अब इसका जवाब जानने के पहले ये जानते हैं कि आखिरी आपकी लोकेशन की मांग करते क्यों हैं। आप android या आईफोन का इस्तेमाल करते होंगे। जब भी कोई ऐप डाउनलोड करते हैं तो लगातार आपकी स्क्रीन पर लोकेशन का पॉपअप सामने आ जाता है। कॉन्टैक्ट से लेकर एसएमएस तक और लोकेशन से लेकर कॉल लॉग तक। आमतौर पर बिना सोचे समझे हम सबको ओके करते जाते हैं। तो ये है तरीका। आप यकीन नहीं करेंगे कि एक बार आपकी लोकेशन इनको मिल जाए, इसके बाद आपकी बिल्डिंग नंबर तक का इन्हें पता हो जाता है। अब ऐसा होने से उन्हें मदद मिलती है आपके पसंद की ऐड दिखाने में। मतलब वो आपको वही ऐड दिखाएंगे जो आपको पसंद है, चाहे आप ऑनलाइन कुछ भी पढ़े या देख रहे हो। यहीं से समझिए कि आपके बारे में इन ऐप्स को सब पता होता है। कहने का मतलब है कि ज़्यादातर ऐप्स को आपकी लोकेशन सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए चाहिए होता है। असली डर तो ये है कि भले ही आप ऐप्स का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो भी आपकी लोकेशन पर इनकी नज़र लगातार जारी रहती है। अब बात कर लेते हैं उन ऐप्स की जिनके पास आपके सही लोकेशन का फ़ायदा होता है। कैब बुक करने वाली सर्विस हो या फूड डिलीवरी सर्विस ऐप्स, इनको आपके घर के सही पते की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इससे कैब वाले को भी परेशानी नहीं होगी और आपकी लोकेशन के ज़रिए वो खुद आपके पास चले आएंगे। दवाई वाले या मेडिकल इमरजेंसी में काम करने वाले ऐप्स भी अगर आपकी लोकेशन का एक्सेस जानते हैं तो जान बचाने के लिए कई उदाहरण आपके पास पहले से ही मौजूद होंगे।
गूगल और गूगल क्रोम को नहीं, लेकिन गूगल मैप्स को आपके लोकेशन का पता ठिकाना होना बहुत ही ज़रूरी है। सिर्फ ओके गूगल बोलने से मुसीबत में आपकी लोकेशन शेयर की जा सकती है। मतलब अब ये आपको तय करना है कि आपकी लोकेशन की जानकारी किस ऐप के पास होनी चाहिए और किसके पास नहीं। यहाँ सबसे अजीब तो मोबाइल कंपनियों के ऐप्स हैं जो नेटवर्क के ज़रिए लोकेशन का पता पहले से करके रखते हैं, बावजूद इसके आपका लोकेशन बार-बार मांगते रहते हैं। अब इसका जवाब भी आपको पता ही होगा, जी हाँ, ऐड जो दिखाना है। उम्मीद है कि लोकेशन परमिशन के असली खेल का आपको पता चल गया होगा। अब बात इससे बचने की, अगर आपने हर ऐप को लोकेशन परमिशन दे रखा है तो उसे बंद कैसे करें? सबसे पहले android के सेटिंग्स में प्राइवेसी ऑप्शन में जाएं, परमिशन मैनेजर में लोकेशन को टैप करिए, फिर आपको अलाउड ऑल द टाइम और allowed only while in use category मिलेंगे। इसमें पहली कैटेगरी का मतलब है हर समय आपके फ़ोन का लोकेशन एक्सेस उस ऐप के पास रहेगा। वहीं दूसरी कैटेगरी में लोकेशन का पता तभी उस ऐप को चलेगा जब आप चाहेंगे। जिस ऐप की लोकेशन बंद करनी है उसको टैप कीजिए। ये सिर्फ आप तय कर सकते हैं कि किस ऐप को आपकी लोकेशन मिलनी चाहिए और किसे नहीं। बताए गए इन दो ऑप्शन के अलावा आस्क एवरी टाइम सेलेक्ट करने पर ऐप चालू होने पर हर बार लोकेशन की परमिशन मांगी जाएगी। आपको आखिरी ऑप्शन डोंट अलाउड का मिलेगा, जिसका मतलब है लोकेशन की एक्सेस ऐप के लिए पूरी तरह बंद हो जाएगी। तो यहाँ सबसे अच्छा जो ऑप्शन है वो तीसरा है, मतलब जब ज़रूरत तभी लोकेशन का एक्सेस मिलेगा। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। तो आज के लिए बस इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।